Hello friends, welcome to my channel Ram Technical Help. So friends, अगर आप विंडोज़ स्टार्ट करते हो तो कई बार क्या होता है, जो आपका विंडोज़ है वो बूट लूप में चला जाता है, यहाँ पर वो स्टक हो जाता है लोडिंग स्क्रीन के ऊपर। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि यहाँ सिर्फ ओनली लोडिंग लोडिंग ऐसा करता रहता है। ये प्रॉब्लम आपको कैसे ठीक करना है, कैसे फिक्स करना है, डेल लैपटॉप के अंदर हम लोग स्टेप बाय स्टेप जानेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और पहली बार आए हैं, प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. ऐसी बहुत सारी वीडियोज आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, चाहे वो लैपटॉप, डेस्कटॉप, यूट्यूब या फिर किसी भी सॉफ्टवेयर में किसी भी टाइप का आपको कुछ भी प्रॉब्लम आ रहा है तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पर हर टाइप का वीडियो मिल जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो कि जो हमारा विंडोज़ है यहाँ पर स्टक हो चुका है। जब मैंने यहाँ पर स्टार्ट किया यहाँ पर, तो यहाँ पर ये स्टक हो गया है यहाँ पर आकर, ठीक है। तो इसको हम लोगों को फिक्स करना है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको क्या करना है, आपको पावर बटन पर क्लिक कर देना है। मतलब ये ये है कि आपको ये शट डाउन कर लेना है आपका पीसी प्रॉपर। थोड़ी देर दबा के रखिए, यहाँ पर दबा के रखोगे तो आपका ये पीसी बंद हो जाएगा, लैपटॉप बंद हो जाएगा। इसके बाद आपको क्या करना है, स्टार्ट करना है इसको। स्टार्ट करने के बाद आपको क्या करना है, एफ टू प्रेस करना है कीबोर्ड से। आपको ये बायोस मोड के अंदर जाना है, आपके लैपटॉप के बायोस मोड के अंदर आपको जाना है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर बायोस मोड के अंदर आ चुके हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको कुछ सेटिंग करना है। यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर बूट सीक्वेंस चेक करना है कि जो आपका बूट सीक्वेंस था वो क्या है, ठीक है, वो आपको यहाँ पर प्रॉपर सेट करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको साइड में देखना है कि जो आपका बूट सीक्वेंस था, यहाँ पर जो बूट सीक्वेंस था यहाँ पर आपको वो सेट करना है। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जो आपका बूट सीक्वेंस था वो यूएसबी स्टोरेज डिवाइस है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जब भी आप यहाँ पर बूट सीक्वेंस करते हो तो आपको आपका जो हार्ड डिस्क या आपके लैपटॉप में एसएसडी लगा है तो आपको वो फर्स्ट बूट पर रखना है। इसको हम लोग सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर ये एरो का आइकन प्रेस करेंगे तो क्या होगा, हमारा जो जब भी हमारा लैपटॉप बूट होगा वो एच जो हमारी हार्ड डिस्क है उससे बूट होगा, तो हमारा जो प्रॉब्लम था वो आएगा नहीं, ठीक है। तो पहला तो ये सेटिंग है कि आपको यहाँ पर उसको एच डी डी कर लेना है, यहाँ पर वो आपका फर्स्ट डिवाइस करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर डेट और टाइम सेट कर लेना है आपको प्रॉपर, ठीक है। यहाँ पर आपको माउस लेके जाना है और यहाँ पर जो भी आप डेट और टाइम जो सिलेक्ट करोगे यहाँ पर बस जस्ट जाकर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर कोई भी आप अपना डेट और टाइम करंट डेट के हिसाब से आपको सेट करना है जो अभी आपका है रनिंग में है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, थोड़ा नीचे की तरफ आना है और यहाँ पर सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन का एक ऑप्शन मिलेगा आपको, यहाँ पर जाना है। साटा ऑपरेशन का एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको ध्यान देना है कि अगर यहाँ पर आपका डिसेबल्ड है या फिर ए एच सी आई है या फिर रेड ऑन करके ऑप्शन दिया गया है तो आप उस, आप उसको ए एच सी आई रख लीजिए, ठीक है। यहाँ पर उसको इनेबल कर देना है।
उसके बाद आपको क्या करना है, सिक्योर बूट के नीचे आना है, यहाँ पर सिक्योर बूट पर क्लिक करना है। सिक्योर बूट को आप क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर आपको सिक्योर बूट डिसेबल्ड रखना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको एडवांस बूट ऑप्शन के अंदर ये वाला ऑप्शन चेक करके रखना है, ठीक है, एडवांस बूट के ऊपर। इसको आपको क्या करना है, यहाँ पर एग्जिट कर देना है, अप्लाई करके एग्जिट कर देना है। यहाँ पर अप्लाई करेंगे, ओके करेंगे और यहाँ पर उसको एग्जिट कर देंगे, ठीक है। इससे क्या होगा, जो आपका जो अभी आपने जो सेटिंग की है वो सेव हो जाएगा। यहाँ पर क्लिक किया, उसके बाद आपको क्या करना है, F12 दबाना है कीबोर्ड से, F12 press करते रहना है। तो यहाँ पर हमारा जो बूट सीक्वेंस ओपन हो जाएगा। यहाँ पर जो लेगेसी बूट है जो हम लोगों ने अभी देखिए, यहाँ पर हमारा जो हार्ड डिस्क है वो फर्स्ट बूट पर आ गया है, ठीक है। जब भी हमारा विंडोज़ बूट होगा तो हमारा जो सीधा सीधा हार्ड डिस्क के ऊपर जाएगा और हम लोगों को प्रॉब्लम नहीं आएगा, स्टक जो स्टक हो जाता था लोडिंग के विंडोज़, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर डायग्नोस्टिक का एक ऑप्शन मिल जाएगा आपको, डायग्नोस्टिक, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और कीबोर्ड से आपको एंटर प्रेस कर देना है। यहाँ पर हम लोग चेक करेंगे कि अगर हमारे लैपटॉप के अंदर कोई भी हार्डवेयर रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम है वो यहाँ पर डिटेक्ट कर लेगा और जो हम लोगों को प्रॉब्लम फिक्स करना रहेगा वो हम लोग करेंगे। यस कर देना है, ठीक है। यहाँ पर आपको यस कर देना है इसको, ठीक है। फिलहाल मैंने इसको सारा को सभी आपको कंप्लीट कर लेना है, टू कम टू मिनट्स सोलह सेकंड में ये कंप्लीट हो जाएगा आपको। और उसके बाद आपको क्या करना है, मैं इसको अबॉर्ट कर देता हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी ये कर चुका हूँ मैं इसको। इसके बाद आपको क्या करना है, जैसे ही आपका यहाँ पर कंप्लीट हो जाए, यहाँ पर आपको एक नीचे एरो का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर चेक करना है, जैसे आप देख पा रहे हो कि यहाँ पर हमारा जो बैटरी का आइकन के ऊपर क्रॉस का ऐसा साइन आ गया है, ठीक है। तो इट मीन्स हमारी जो बैटरी है उसमें प्रॉब्लम है। जब तक हमारा जो ये बैटरी है जब तक ठीक नहीं करेंगे तब तक वो थोड़ा सा परफॉर्मेंस थोड़ा स्लो ही रहेगा, क्योंकि अगर बैटरी में प्रॉब्लम है तो वो पावर प्रॉपर नहीं दे पाएगा और जिससे हमारा जो सिस्टम है वो बूट नहीं हो पाएगा प्रॉपर, ठीक है। तो आपको यहाँ पर ये आपका जो बैटरी में अगर प्रॉब्लम है तो उसको ठीक करवा लीजिए। यहाँ पर हम लोगों को देखना है जो हमारा मेन है, यहाँ पर हमारा जो हार्ड डिस्क है, ठीक है, ये हमारा मेन है। जो अगर इसमें क्रॉस का मार्क आ रहा है तो इट मीन्स आपके जो हार्ड डिस्क है उसमें प्रॉब्लम है, उसको आपको रिपेयर करने की ज़रूरत है। ओके, यहाँ पर हमारे सभी चार जो ये ऑप्शन है यहाँ पर ग्रीन ग्रीन है, तो इट मीन्स यहाँ पर ये प्रॉपर वर्क कर रहे हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर ये चीज़ भी ध्यान रखना है। इसके बाद आपको क्या करना है, एग्जिट बटन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ओके कर देना है उसको।
अभी जो हम लोगों को प्रॉब्लम आ रहा था, स्टक हो जाता था हमारा जो विंडोज़ लोडिंग के टाइम पर, यहाँ पर अभी हमारा वो प्रॉब्लम नहीं आएगा क्योंकि इसमें डबल बूट है तो हम लोग विंडोज़ 10 करेंगे। इसको लॉगिन कर लेना है आपको। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए, जो हम लोगों को बार बार स्टक हो जाता था हमारा लोडिंग के टाइम पर, जो हम लोग बूट करते थे अपने लैपटॉप को, तो यहाँ पर वो प्रॉब्लम अभी ठीक हो गया है। ठीक है, सो आई होप आप समझ गए होंगे कि अगर आपके लैपटॉप में बूट लूप जो स्टक हो जाता था लोडिंग के टाइम पर, Loading Screen ऐसे आपका दिखता था, वो कैसे आपको ठीक करना है। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगा और इससे आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया तो please subscribe my channel, video को लाइक करना, शेयर करना और बेल आइकन द्वारा ना भूलेगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए। Thank you so much.